ओम श्री अनंत कोटी ब्रह्माण नायक राजा धिराज योगी राज पार ब्रह्म श्री सचिदा आनंद समर्शत गुरू साइनात महराज की जय हो हे गुरुवर हे साही बाबा आज का अध्याए श्री साही सचिदा का अध्याए 22 जिसका पठन हो रहे जा रहा है गुरूदेव ये पार्ट सभी के चित में उत्रे सभी को इसका लाब हो आईए पठन शुरू करते हैं अध्याए 22 जिसमें दिया है सर्प विश से रक्षा पहला श्री बाला साहिब मिरिकर दूसरा श्री बापु साहिब बूटी तीसरा श्री अमीर शक्कर चौथा श्री हिमाट पंत पांचमा बाबा के विचार अब जानते हैं बाबा की सर्प मारने पर सला श्री साही बाबा की प्रकरती अगहाद है जिसका वर्णन करने में वेद और सहत्र मुखी शेशनाग भी अपने को असमर्थ पाते हैं भक्तों की रूची स्वरूप वर्णन से नहीं उनकी तो द्रण धारना है कि आनंद की प्राप्ति केवल उनके श्री चर्णों से ही संभव है उनके चरण कम मार्ग सुझाते हैं वह है कृष्ण पक्ष के आरंब होने पर चंद्र कलाएं दिन प्रती दिन घटती जाती हैं तथा उनका प्रकाश भी क्रमशा शीन होता जाता है और अंत में अमावस्या के दिन चंद्रमा के पूर्ण विलीन रहने पर चारों और निशा का भयंकर इसके बाद दुट्या को जब चंद्र अधिक स्पष्ट नहीं होता तब लोगों को व्रक्ष की दो शाखाओं के बीच से चंद्र दर्शन करने के लिए कहा जाता है और जब इन शाखाओं के बीच उत्सुकता और ध्यानपूर्वक देखने का प्रत्न किया जाता है तो द दांत का अनुमोधन करते हुए हमें बाबा के श्री दर्शन का भी प्रत्न करना चाहिए बाबा के चित्र की और देखो आहा कितना सुंदर है वे पैर मोड कर बैठे हैं और दाहिना पैर बाएं घुटने पर रखा गया है बाएं हाद की अंगुलियां दाहिने चरण पर फ खैली हुई है इस आकरती से बाबा समझा रहे है कि यदि तुम्हें मेरे अध्यात्मिक दर्शन करने की इच्छा रखते हो तो अभिमान शुन्ने और विनम्र होकर उक्त दो अंगलियों के बीच से मेरे चरण के अंगुठे का ध्यान करो तब कहीं तुम्हें इस सत्य सुर बाबा की जीवनी का अवलोकन करें साइंबाबा के वास से ही श्रिडी तिरस्थल बन गया है चारों और से लोगों की भीड वहां प्रतिदिन बढ़ने लगी है तथा धनी और निर्धन सभी को किसी ना किसी रूप में लाब पहुचा रहा है बाबा के असीम प्रेम उनके अद्भुत ज्यान भंडार और सर्व्यापकता का वर्णन करने की सामर्थे किसे हैं धन्य तो वहीं हैं जिसे कुछ अनुभव हो चुका है कभी कभी वेव ब्रह्म में निमग्न रहने के कारण दीर्ग मौन धारन कर लिया करते थे कभी कभी वे चैतन्य घन और आनंदमूर वुति बन भक्तों से घिरे हुए रहते थे कभी द्रिश्टांत देते तो कभी हस्य विनोद किया करते थे कभी सरलचित रहते तो कभी कुछ भी हो जाया करते थे भक्तों को उनके मुख मंडल के अवलोकन वार्तालाप करने और लिलाएं सुनने की इच्छाएंसदा किया जा सकता है परंतु बाबा की लिलाओं का कोई भी अंत ना पा सकता अब उन लिलाओं में से एक लिला का यहां दर्शन करें भक्तों के संकटों के घटिद होने के पूर भी बाबा उप्युक्त अवसर पर किस प्रकार उनकी रक्षा किया करते थे शिरीबाला साहिब मिरि वेसाई बाबा के दर्शनार्थ शिर्डी पधारे उनने मस्जिद में जाकर बाबा की चरनवंदना की और सदेव की भाती स्वास्थे तथा अन्य विशों पर चर्चा की बाबा ने उन्हें चेतामनी देकर कहा की जहां तुम बैठे हो वही द्वार का माई है जो उसकी गो की तो वह मा है और संकटों में उनकी रक्षा अवश्य करेगी जो उसकी गोद में एक बार बैठता है उसके समस्त कष्ट दूर हो जाते हैं जो उसकी छत्रचाया में विश्राम करता है उसे आनंद और सुख की प्राप्ती होती है तदुपरांत बाबा ने उदी देकर अप सर्फ से परिचित हो और अपनी बाई मुठी बंद कर उससे दाहिने हाथ की कुहिणी के पास ले जाकर दाहिने हाथ को शांप के सिदर्श लहा बोले कि वह अती भयंकर है प्रणतु द्वारका माई उनकी रक्षा करने वाली है तो सर्ब की सामर्थ ही क्या है वहां उपस्थित लोग इसका अर्थ तथा मिरिकर को इस परकार चेतामनी देने का कारण जानना चाहते थे परंतो पूछने का साहज किसे भी नहीं था बाबा ने शामा को बुलाया और बाला साहिब के साथ जाकर च आपको व्यर्थी कष्ट उठाना उचित नहीं है बाला साहिब ने जो कुछ कहा वह शामा ने बाबा को बताया बाबा बोले कि अच्छा ठीक है ना जाओ सदेव उचित अर्थ ग्रहन कर स्रेष्ट कार्रे ही करना चाहिए जो कुछ होने वाला है सो तो होकर ही रहेगा बाल साहिब के साथ तांगे में रवाना हो गए वे नौ बजे चितली पहुँचे और मारुती मंदिर में जाकर ठहरे कार्याले के कर्मचारी गण अभी नहीं आये थे इस कारण वे यहां वहां की चर्चाएं करने लगे बाला साहिब दैनिक पत्र पढ़ते हुए चटाई पर श सी सी करता हुआ आगे रेंगने लगा यह आवाज सुनकर चप्रासी दोड़ा और लाल टन ले आया सर्ब को देखकर वह सांप सांप कहकर उच्चुस्वर में चिलाने लगा तब बाला साहिब अती भयवित होकर कापने लगे शामा को भी अश्चर्य हुआ तब बे तथा अ काल ही प्रानांत कर दिया जिस संकट की बाबा ने भविश्यवनी की थी वह टल गया और साइचरुनों में बाला साहिब का प्रेम द्रण हो गया अब आगे पढ़ते हैं बापु साहिब बूटी एक दिन महान जोतिशी श्री नाना साहिब डेंगले ने बापु साहिब बू जब सदैव की भाती वे बाबा के दर्शन करने गए तो वे बोले कि ये नाना क्या कहते हैं वे तुमारी मृत्यू की भविश्यवनी कर रहे हैं प्रंतु तुम्हें भयबीत होने की किंचित मात्र भी आवशकता नहीं है इनसे द्रंता पूर्वक कह दो कि अच्छा देखे काल मेरा किस तरह आपरहन करता है जब संध्या समय बापू अपने शोच ग्रह में गए तो वहां उन्हें एक सर्प दिखाई दिया उनके नौकर ने भी सर्प को देख लिया और उसे मारने को एक पत्थर उठाया बापू साहिब ने एक लंबी लकडी मंगवाई परंतु ल पूरी पर रेंगता हुआ दिखाई दिया और तुरंथी दिष्टी से ओजल हो गया बापू साहिब को बाबा के अभैपूर्ण वच्चनों का स्परन हुआ और बड़ा ही संतोश हुआ अब आगे पढ़ते हैं अमीर शक्कर अमीर शक्कर कोरले गाउं का निवासी था जो क गठिया रोग से अधिक कष्ट पा रहा था जब उसे खुदा की स्मृती आई तब काम धंधा छोड़कर वैशरिडी आया और बाबा से रोग निवरती की प्रार्थना करने लगा तब बाबा ने उसे चावडी में जाकर रहने के आग्या दी चावडी उस समय एक अस्वा स पस्त कारक स्थान होने के कारण इस प्रकार के रोगियों के लिए सर्वता अयोगी थी गाउं का अन्य कोई भी स्थान उसके लिए बहतर होता परंतु बाबा के शब्द तो निर्नयात्मक तथा मुख्य औशिदी सुरूप थे बाबा ने उसे मस्जिद में ना आने दिया और चावडी में ही रहने की आग्या दी वहां उसे बहुत लाब हुआ बाबा प्राते और साइकाल चावडी से निकलते थे तता एक दिन के अंतर से जलूज के साथ वहां आते और वहीं विश्राम किया करते थे इसलिए अमीर को बाबा का सानिद्य सरलता पूर्वक किस्थान को छोड़कर कौपर गाव की धर्मशाला में जा ठहरा वहां पहुंचकर उसने वहां एक फकीर को मरते हुए देखा जो पानी मांग रहा था अमीर ने उसे पानी दिया जिसे पीते ही उसका देहान थो गया अब अमीर किंकरतवे विमूड हो गया उसे विचार आय कि अधिकारियों की इसकी सूचना दे दूं तो मैं ही मृत्यू के लिए उत्तरदाई ठहराया जाऊंगा और प्रथम सूचना पहुंचाने के नाते कि मुझे अवश्य ही इस विशे की अधिक जानकारी होगी सबसे प्रथम मैं ही पकड़ा जाऊंगा तब बिना आग्या श कोफटने से पूर भी श्रिडी वापिस पहुंच कर चिंता मुक्त हो गया फिर वह चावडी में बाबा की इच्छा और आग्या अनुसार ही रहने लगा और शीग्र ही रोग मुक्त हो गया एक समय ऐसा हुआ कि अर्द रात्री को बाबा ने जोर से पुकारा कि ओ पुल ने लालटन लेकर बाबा का बिस्तर देखा परन्तु वहां कुछ भी ना दिखा बाबा ने ध्यान पुर्वक सारे स्थान का निर्क्षन करने को कहा और वे अपना सटका भी जमीन पर पटकने लगे बाबा की यह लीला देखकर अमीर ने सोचा कि हो सकता है कि बाबा क किसी सांप के आने की शंका हुई हो दिर्ग काल तक बाबा की संगती में रहने के कारण अमीर को उनके शब्दों और कारियों का अर्थ समझ में आ गया था उन्होंने अपने बिस्तर के पास कुछ रेंगता हुआ देखा तब उनने अब्दुल से बत्ती मंगवाई और एक स पन हिला रहा था फिर वे सांप तुरंत ही मार डाला गया इस प्रकार बाबा ने सामेक सूचना देकर अमीर के प्राणों की रक्षा की आगे जानते हैं हिमाडपंत बिच्छू और सांप पहला बाबा की आग्यानुसार काका साहिब दिक्षित शिरी एकनात महराज के दो ग सम्मिलित थे अपनी मा के आदेशा अनुसार किस प्रकार हनुमान ने शिरी राम की महनता की परिक्षा ली यह प्रसंग चल रहा था सब श्रोता जन्मंत्र मुक्द हो रहे थे तथा हेमाडपंत की भी वही सिती थी पता नहीं कहां से एक बड़ा बिच्छू उनके उपर आ कंधे पर पड़ गई उन्होंने उस विच्छू को देख लिया वह म्रत प्राहसा प्रतीत हो रहा था मानों वह भी कथा के आनंद में तलीन हो हरी इच्छा जानकर उन्होंने श्रोताओं में बिना विग्ण डाले उसे अपनी धोती के दोनों सिरे मिला कर उसमें लबेट ल हुए थे तभी एक साप खिड़की की चौखट के एक छिद्र में से भीतर गुसाया और कुंडली मारकर बैठ गया बत्ती लाने पर पहले तो वह थोड़ा चमका फिर वहीं चुपचा बैठा रहा और अपना फन हिलाने लगा बहुत से लोग छड़ी और डंडा लेकर वहा सद्रश्य हो गया तब कहीं सब लोगों की जान में जान आई बाबा के विचार एक भक्त मुक्ताराम कहने लगा कि चलो अच्छा ही हुआ जो एक जीव बैचारा बच गया श्रीहमाणपंत ने उसकी अवहेलना कर कहा कि सांप को मारना ही उचित है इस कारण इस विशे पर वाद विवाद होने लगा एक का मत था कि सांप तथा उसके सद्रश्य जंतों को मार डालना ही उचित है किन्तु दूसरे का इसके विपरीत मत था रात्री अधिक हो जाने के कारण किसी निशकर्ष पर पहुंचे बिना ही उन्हें विवाद इस्थगित करना पड़ा दूसर शांप हो या बिच्छु है वे ही इस विश्व के नियंत्रन करता है और सब प्राणी सांप बिच्छु त्यादी उनकी आग्या का ही पालन किया करते हैं उनकी इच्छा के बिना कोई भी दूसरों को हानी नहीं पहुँचा सकता समस्त विश्व उनके आधीन है तथा नहीं करना चाहिए वे मनस्य या संघार करना छोड़कर शांत चित्त से जीवन व्यतीत करना चाहिए इश्वर सबका ही रक्षक है शिरी सद्गुरु साइनाथ पर नमस्तु शुबं भवतु ये सब तह परायन तृत्य विश्राम ओम साइराम